Splendor BS7 यानी कि O B D two E twenty के अपडेट के साथ आ चुकी है। इंडिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली ये स्प्लेंडर 1994 से उन्नीस सौ चौरानवे से आज तक 4 करोड़ से भी ज़्यादा यूनिट इसकी सेल हो चुकी है। तीन वेरिएंट के अंदर आज तक की आती है। सबसे पहला जो इसका वेरिएंट आता है base variant Splendor base non I three S technology के साथ में आता है। आई थ्री एस टेक्नोलॉजी क्या है वो वीडियो में मैं आपको आगे बताऊंगा। सेकंड वेरिएंट आता है इसका Splendor I three S, three D logo मिल जाता है उसके अंदर, आपको जेड ब्लैक कलर मिल जाता है, कैनवास एडिशन भी उसे बोलते हैं। और ये है टॉप मॉडल Splendor Xtec, इसके अंदर आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती है जो कि स्टार्ट करने पे ही जलती है, हाई इंटेंसिटी पोजीशन लैम्प भी इसे कहते हैं। और इस बाइक के अंदर आपको अभी भी हैलोजन बल्ब मिलता है जैसे कि स्टैंडर्ड के अंदर मिलता है, जो कि बेस वेरिएंट इसका आता है। और साइड से आप देखोगे तो न्यू ग्राफिक्स टैंक के ऊपर साइड पैनल्स के ऊपर भी आपको काफ़ी अच्छे लगेंगे। सबसे बड़ा अपडेट इसके अंदर आपको डिजिटल मीटर मिल जाता है। माई हीरो के इसके अंदर आपको नंबरिंग देखने को मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर इंडिकेटर्स और इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, इसकी ट्रिप्स वगैरह हैं। और इस बाइक के अंदर आपको Bluetooth connectivity, S M S alert, call alert, but इस बाइक के अंदर आपको टाइमिंग देखने को नहीं मिलती, जो काफ़ी डिसअपॉइंट रखता है मुझे। इतने ज़्यादा फीचर्स देने के बाद इसमें रियल टाइम एवरेज भी मिल जाता है, फ्यूल गेज मिल जाता है, बट टाइमिंग नहीं मिलती है। बट आगे की बात करें तो यहाँ पे आपको स्विचेस मिल जाते हैं जो कि बेसिक है सभी बाइक्स में आते हैं। और राइट साइड में सेल्फ का स्टार्ट का बटन मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है इमरजेंसी में आपका फ़ोन चार्ज करने के लिए। 9.8 लीटर का फ्यूल टैंक है, बट प्लेटिना से छोटा है। बट यहाँ पे आप जब एवरेज इतना मिल जाता है तो उसकी आपको कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाली है। फ्यूल टैंक के ऊपर ग्राफिक्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, थ्री डी में लोगो मिल जाता है जो कि क्रोम की फिनिशिंग के साथ में आता है। और इसका जो ब्लैक का टच है ना, ग्लॉसी ब्लैक का, वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब ये 2023 के अंदर O B D two update के साथ में आई है, तो यहाँ पे आपको 20% ethanol plus 80% petrol के साथ में चल सकती है। और अगर आप चाहो तो पूरा पेट्रोल में भी चला सकते हो, जब तक वो 20% एथेनॉल 80% पेट्रोल नहीं आता है, जब तक आप इसको आराम से चला सकते हो पूरा पेट्रोल के ऊपर। इसके अंदर आप काफ़ी सेंसर देखने को मिल जाते हैं पहले से ज़्यादा, क्योंकि अपडेट हो चुकी है। यहाँ पर आपको 4 गियर मिल जाते हैं, एडजस्टेबल इसमें फ्रंट फुट रेस्ट मिलता है, जो कि अगर आपकी गाड़ी गिरती है तो ये मुड़ जाते हैं, बट ये बैंड नहीं होते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पे मिलता है आपको इंजन कट ऑफ सेंसर के साथ में साइड स्टैंड, गाड़ी बंद हो जाती है ऑटोमेटिकली अगर गियर में होती है। अगेन पीछे एडजस्टेबल फुट रेस्ट पिलियन के लिए। नीचे मिलता है आपको प्रॉपर चैन कवर, प्लास्टिक का मिलता है ये, पर पूरा ब्लैक है तो काफ़ी अच्छा लगता है, मेंटेनेंस की कोई दिक्कत नहीं है। 5 स्टेप एडजस्टेबल सस्पेंशन है रियर वाले, काफ़ी अच्छी चीज़ है। ग्राफिक्स, Xtec की ब्रांडिंग, यहाँ पे भी स्प्लेंडर की ब्रांडिंग थ्री डी में काफ़ी अच्छा साइड पैनल को सजाया गया है। ये है आपका side guard, rear foot rest वगैरह यहाँ पे आपको लग जाएगा, ये भी इंस्टॉल नहीं है तो यहाँ पे साइड स्टैंड, डबल स्टैंड का भी ऑप्शन है। काफ़ी अच्छी खासी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इंडियन रोड के हिसाब से। इस बाइक में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। 3 बैठते हैं, 4 बैठते हैं, काफ़ी लंबी सीट है। अब एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम इस बाइक के अंदर, क्योंकि दोनों ही आगे और पीछे दोनों ही एक साथ ब्रेक अप्लाई होते हैं तो बाइक फिसलती नहीं है, स्किड नहीं होती है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। ट्यूबलेस टायर मिलते हैं इस बाइक के अंदर, अस्सी सौ अट्ठारह इंच के अलॉय व्हील्स जो कि पूरे ब्लैक आते हैं। एलॉय व्हील्स काफ़ी मजबूत हैं इस बाइक के, तो ट्यूबलेस टायर है, कहीं दिक्कत नहीं आने वाली है। लेग गार्ड मिलता है, चेचिस इसकी डुअल क्रेडल फ्रेम के साथ में आती है। इंडिकेटर्स की बात करूँ तो व्हाइट इंडिकेटर इसके अंदर ग्लास देखने को मिलेगा। इस बाइक के अंदर अभी भी वही पुराना वाला हेडलाइट सेटअप मिलता है, बट मल्टी रिफ्लेक्टर मिल जाता है और हैलोजन बल्ब है। ऊपर है एलईडी डीआरएल।
जो कि हाई इंटेंसिटी के लिए लगाई गई है, काफ़ी अच्छी लगती है जलने के बाद। इस बाइक के अंदर ग्राफिक्स जो है हेड के ऊपर भी काफ़ी अच्छे हैं। पहला वाला लुक है ये एलॉय व्हील्स का लुक आपको इस तरह से देख सकते हो। इसके अंदर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ही मिलते हैं, अभी भी वही पुराने वाले। ये लेग गार्ड मिल जाता है क्रोम की फिनिशिंग के साथ में। साइड प्रोफाइल आप यहाँ से देख सकते हो कितनी ही अच्छी लग रही है। इंजन भी इस बाइक का ब्लैक मिल जाता है और इस बाइक का जो वेट है ना वो मिलता है आपको 112 केजी का, काफ़ी कम है। साइलेंसर पर आप देख सकते हो क्रोम की फिनिशिंग दी गई है, काफ़ी अच्छी लगती है। आगे तक भी यहाँ पे आपको कैटालिटिक कन्वर्टर मिल जाता है। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे ये लगी है कि इसको स्टैंड की तरह बना दिया है कि आपका पैर इंजन पे टच ना हो जब ये ज़्यादा गर्म हो जाती है। यहाँ पे भी आपको फुटरेस्ट और किक का भी प्रोविज़न इस बाइक के अंदर मिल जाता है। तो एडवांटेज ही एडवांटेज इस बाइक के अंदर, तो क्यों इसलिए ही तो ये बिकती है। यहाँ पर आपको साइड बॉडी पैनल्स भी देखने को मिल जाएंगे। और पीछे के साइड टायर की बात करूँ तो ये है इसका सेम प्रोफाइल के साथ में रियर टायर, एलॉय व्हील्स अठारह इंच के। एक बार आपको साइज़ ज़रूर दिखा देता हूँ पीछे का भी। हाँ, अट्ठारह सौ अट्ठारह इंच के एलॉय व्हील्स, तो सेम टायर साइज़ है, पीछे का भी आगे का भी कोई दिक्कत नहीं है। सीट काफ़ी लंबी है, जैसे कि पहले से इस बाइक की चली आ रही है, तो यहाँ पे कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा है सीट का, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे स्टिचिंग आप देख सकते हो, डुअल टोन यहाँ पे कलर का देखने को मिल जाता है। और इसका फ्यूल टैंक दस लीटर से छोटा होने के बाद भी फ्यूल डलवाने के बाद काफ़ी टाइम तक इसको डलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये सत्तर प्लस एवरेज दे देती है आराम से। पीछे की बात कर लो तो वही पुराना वाला लुक के साथ में आपको यहाँ पे स्टील रिम मिल जाता है, जो कि स्टैंड भी कहते हैं, काफ़ी लोग इसको बनाते हैं। और ये रियर की जो लाइट है ना, बचपन से देखते हैं हम इसे आ रहे हैं, तो वही वाली फीलिंग से यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए स्पेस, पीछे प्लास्टिक का मडगार्ड और रिफ्लेक्टर वगैरह सब चीज़ें वही हैं। टायर काफ़ी पतला है, देखने में लग रहा है, बट जब चलती है तो काफ़ी अच्छा लगता है। काफ़ी लोग इसको चेंज भी करवाते हैं। अब आते हैं इसकी प्राइसिंग के ऊपर, तो दिल्ली में इसकी जो ऑन रोड प्राइसिंग है ना, ninety four thousand rupees on road Delhi में मिल जाती है। यहाँ पर जो इसका अपडेट दिया है ना Xtec के अंदर, ये डिजिटल मीटर काफ़ी गेम चेंजिंग सौ सीसी की बाइक में मुझे नहीं लगता इससे अच्छा मीटर किसी का हो सकता है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात कर लेते हैं हमारे पास जो दूसरी बाइक है, इसका जो सेकंड टॉप मॉडल है, यानी कि फर्स्ट से ऊपर वाला, ये है आपको मिल जाता है ऑल ब्लैक कैनवास के साथ। कितना ज़्यादा स्टॉक आप यहाँ पे देख सकते हो, सभी ई ट्वेंटी अपडेट के साथ में यहाँ पे खड़ी है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे आप देखो स्टिकर, तो ये भी आपको चार हज़ार रुपये कम में मिल जाती है, क्योंकि इसके अंदर आपको डिजिटल मीटर नहीं मिलता है, L E D D R L नहीं मिलती है, फ्रंट में ग्राफिक्स वगैरह नहीं मिलते हैं। बट इसका जो लुक है ये हाई डिमांड में रहती है बाइक। इसका जो आप देख सकते हो कैनवास जो एडिशन है ना, ऑल ब्लैक और, और भी कलर इसके अंदर आते हैं, वो सब आप चेकआउट कर लेना। बट ये जो कलर है मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको कैसा लगता है आप बता सकते हो। फ्रंट से मैं दिखाऊं तो यहाँ पे आपको स्प्लेंडर ही देखने को मिलेगा, हीरो की बैजिंग। यहाँ पे no graphics, no L E D D R Ls, वही हेलोजन बल्ब, इंडिकेटर्स के येलो हैं, उसमें आपको व्हाइट देखने को मिलते हैं। कुछ इस तरह से इसका लुक आता है। तो ये तो हो गई अब इनकी बात। इसकी प्राइसिंग है नब्बे हज़ार रुपये ऑन रोड दिल्ली के अंदर। चार्जिंग पोर्ट भी इसमें मिल जाता है, काफ़ी अच्छी चीज़ है। सेकंड टॉप मॉडल के अंदर भी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, काफ़ी अच्छा यूजफुल फीचर ये आपके लिए हो सकता है। इमरजेंसी के लिए कहीं भी जरूरत पड़ सकती है, फ़ोन ऑफ हो जाता है, यहाँ पे प्रॉपर आपको स्टॉक मिल जाएगा। शोरूम की सभी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से चेकआउट कर लेना। नंबर भी मैं दे दूंगा। प्राइस अगर आपको अपनी सिटी का पता करना है तो आप कमेंट करो, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और अब आपको लास्ट में जाते हुए एक काम करना है, channel ko subscribe करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, क्योंकि आपने ये वीडियो लास्ट तक देखी है, आपको अच्छी लगी है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।